मैं बादाटपा का एजेंट हूं तो तेर refinedr जी के खिलाब, सिबीए कुस्मे करा एधाए थी, उनका इस्तिफ़ा कैसे हुआ सरकार का बश्टाचार किसका दिखाय था कभी वह कहते हैं कि मैं बादटपाई के हुं। बादंगे सिस्तिफार करवा दू तो मैं। Google गंटी बजाना सिखाओ इसके अलावा कुछ मत सिखाना आप कहते हो राम को लाए राम को आप लाए राम हर घर में बसते हैं हमारे दिलों में बसते हैं तुम भी लगा लो ना लोग समा में मौझूद है और राजनेतिक चर्चाएं गरम है हरी श्रावत चंदे जुटाने की अपील कर रहे हैं तो वहीं भाजपा अलगातार हमलावर है उमेश कुमार पर हमलावर है आज बात करेंगे लोग समा को लेकर हरिदुआर में प्रचार कर रहे हैं आप कितना ज जन्मानस जुड़ा है आम जन्मानस आज हरिदुआर के सम्मान और स्वावि मान चाहर जितने भी परवासीं कि यहां आते हैं यहां Within चुक कर चले जाते हैं चुनकर नहीं हSpi चुकคर जाते हैं और उसके पांस सार इनको किसी की कोई परवा नहीं है हरिदुआर में आज य किसीने आवाज नहीं उठाए को बोलने को तयार नहीं हुआ ऐसी क्या मजबूरी है आपकी कि आपके लिए जनमानस की भावनाएं मैं तो नहीं रखती है आपके लिए पार्टी की भावनाएं जब तक आप पार्टी की सीमा में बने रहेंगे आप किसी की आवाज नहीं उठ सकते हैं आपको सवतंत्र होना पड़ेगा लड़ना पड़ेगा आवाज उठानी पड़ेगी सदन में मैं बोला कोरीडोर के लिए कौन बोला बताइए मतलब सांसद बनेंगे तो यह विश्वास जिना रहे हैं कि कोर्डोर नहीं बनेगा मैं इतना विश्वास जता रहा हूं कि अगर यहां बुल्डोजर चलेगा और वेपारियों की इच्छा के विपरीद चलेगा तो सबसे पहले हम पे चलेगा हम आगे खड़े होंगे चाहे मैं सांसद रहूं चाहे मैं विधायक रहूं किसी भी इस्तिति में रहें इस कोरीडोर की लड़ाई हम लड़ेंगे भा हटा दिए गए मेरी तिरवेंदर जीसे भी कोई परस्तल दुश्मनी नहीं है भरस्टाचार के खिलाफ लड़ाई थी हमने उनके भरस्टाचार को उजागर किया उन्होंने हमें जेल में डाला उन्होंने हमारे का दरजनों मुकदमे किये एडी की सीवी आई की इंकम टेक् पास थे लोगों में बाटना चाहते थे कमाना चाहते थे जो आपने कहा था मैं एक एक विधायक को 20-35 क्रोड दे दूँगा तो 20 विधायक खरीदने के लिए आपके पाचाड़ से आये थे आज आप भिकारियों की तरह चंगा चंदा मांग रहे हैं इसाब मेरे बेटे को लडाने के लिए चंधा दे ただ पास थे तर्छनौ रोड़ाने के लिए आपके पास थे कfillिस्तफचण की रोगों की रगों में शराब दोड़ाये ना बड़ा धंदा आपके राज में हुआ है शराप के सबसे बड़े माफिया आप रहें आप बहरूपिया है असल में यह जो नटंकी बाजी है ना कि चंदा दे तो मेरे बेटे को लड़ा लो भावनातमक कार्ड आपका चलने वाला नहीं है सब लोग समझ रहे हैं कि आप क्या आपको आज उन्होंना इस प्राण दिया है कि मेडिया में चलता है कि आपको भाजपा का एजेंट हूं तो तिरवेंदर जी के खिलाब सीबीया किस ने कराई थी उनका इस्तिफा कैसे हुआ सरकार का बश्टाचार किसका दिखाया था कभी वो कहते हैं कि मैं भाजपाई बाजपाई कहते हैं मैं कॉंग्रेस की सरकार गिरा दू तो मैं बाजपाई हो गया बाजपागे मुख्यमंद्री का इस्तिफा करवा दू तो मैं कॉंग्रेस ही हो गया अपने गर्बान में जहांको पहले अपने भष्टाचार पर जहांको जब से राज्ये बना है आप लो हर्दौर के कौन से मेयन मुद्द रेंगे हैं आखने सवाल चारपाच कर अनला है हरड़ौर का सबसे मेयन मुद्द है इसकोड़ूरी वइपारी है अर वैपारीों के लिए यह समझते हैं वैपारी ने तो वोट देना ही देना है ये तो जाएगा ही जाएगा कमल पे इनको ये गलत फहमी हो गई है उनकी भावना है उनकी परिवारी के स्थिति आप 200 साल से जो लोग है रोजगार जिनके पिड़ी दर पिड़ी रोजगार चला आरहा आपने उनसे एक बार भी नहीं पुछा कि ये मियाँ ये करने जा रहे है आपने उनको उजाणने से पहले उनके विस्तापन के लिए आपने कोई परकरियाप नहीं आपने इतना बड़ा निर्ने लिया आपने एक बार भी वेपार मंडल के लोगों को बिठा के पुछा क्या करना चाहिए मंच्छा देवी से सीख नहीं मिली आपको केदारनात के हास्ते से सीख नहीं मिली समझना पड़ेगा आपको और लोगों को भी समझना होगा ये तारा सितारा दोनों एक ही सिक्के के पहलू है एक रावत आएगा दूसरा रावत जाएगा तो इनसे हमको बचना है मैं कहता हूं वह 500 पार करे ये तो जनमत है कौन क्या देना चाहता है आप बार बार कहते है एकर आईयोद्या मितलशेय भागए आपकी आप कभी कहा कि दिल्ली के अस्पताल coupon जाट हम भी पूरे देश में भाग इसके आप कहते हैं राम को अ electric में बसते हैं अमारे दिलों म बहुत धन्यवाद पर आप यह नहीं काई कि हम राम को लाए हैं राम वारे घरों में सदियों से चले आ रहा है बाई देखिए ऐसा है सब राजनितिक है अच्छे से आप समझते हैं आज तक मुझे यह बता दीजे क्या आप एक दस्तवेज नयाले में प्रस्तुत कर पाए है कि आपने किसी को क्यों गिरफ्तार किया साक्षे क्या है एक आदवी ने स्टेटमेंट दिये कि सब आपने पैसे लिये हैं वो पैसे बताएगा तो से उसके पास कहां से आय थे आज मैं कह दूं कि फलाने ने पैसे लिये हैं आप माल लेंगे उसे गिरफ्तार कर लेंगे कौ रिवाड हो रहा है ना आप अपने को क्या अपनी आनी वाली पीडियों को भी माफ नहीं कर पाएंगे मैं बता रहा हूं तो यहां पर आपने सुना हुमेश कुमार हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद थे खास बातचीत में हमारे साथ हरीदवार से जुड़ेते फिर मिल